कोई दिक्कत नहीं, पता नहीं। जो थारी राय सो मारी राय। Nothing to do, nowhere to go. देखो सुनो मत बोलो। Wherever, whenever, whatever you are, be hundred percent करे नाटक किसी को आओ मत कहो, किसी को जाओ मत कहो। ना कुछ पाना ना कुछ खोना। Who asked you? Live at zero complaint level. मौज में रहो, be happy.
श्री कृष्णा श्री कृष्णा श्री कृष्णा श्री कृष्णा। गुरुर्ब्रह्मा गुरुर्विष्णुः गुरुर्देवो महेश्वरः गुरु साक्षात् परब्रह्म तस्मै श्री गुरवे नमः। तस्मै श्री गुरवे नमः। समस्या कहीं भी बाहर नहीं है। कई बार हम लोग देखते हैं ना कि यार मैं अकेला बोर हो रहा हूँ, तो समस्या कहाँ है? बाहर है कि अंदर है? मनुष्य के जीवन में समस्या आती है जब हमारे सामने बहुत सारा समय उपलब्ध है। छोटे बच्चे देखो, उनके पास टाइम ही नहीं है किस करने के, वो क्या कर रहे हैं वो इंपॉर्टेंट नहीं है, वो अपने आप को बिजी रखते हैं। और जितना आदमी अपने को बिजी रखेगा उतना स्वस्थ रहेगा। स्वस्थ रहो, चुस्त रहो, व्यस्त रहो, मस्त रहो। जीवन में कभी भी हमको अपने आप को रिटायर नहीं करना। देखो, और जब व्यक्ति के सामने कुछ लक्ष्य नहीं हो तो फिर हम किस लिए जी रहे हैं यही पता नहीं चलता। और इसीलिए हम श्रीमद् भगवद गीता का आधार लेकर के समझने का प्रयत्न करेंगे। देखो, भगवद गीता को इसको बंद ही कर देते।
अब आप सुन रहे क्या मुझे? हाँ ठीक है। भगवत गीता को समझना हो तो संदर्भ कहाँ है भगवत गीता? आकाश से टपकी क्या? किसने कहाँ बताई, किसको बताई, कब बताई, ये सब जानना आवश्यक है। देखो, तो भगवत गीता आती है महाभारत में, और भगवत गीता का उपदेश, इसको ये मूल बातें इसको समझ लेना है। भगवत गीता का उपदेश किसने किसको दिया? हम सब जानते हैं भगवान कृष्ण बोले और अर्जुन ने सुना। हम ये भी देखते हैं भगवत गीता में संजय उवाच, संजय जी ने बताया, किसको बताया? धृतराष्ट्र को बताया। तो एक जोड़ी हो गई भगवान कृष्ण और अर्जुन, दूसरी जोड़ी हो गई संजय और धृतराष्ट्र। और आपको सबको पता है अर्जुन का एक नाम कपिध्वज था, क्योंकि अर्जुन के रथ पर जो झंडा था उस पर हनुमान जी का चित्र था, इसीलिए अर्जुन को कपिध्वज कहते थे। जैसे हमारा तिरंगा झंडा है वैसा उसका कपिध्वज था। अच्छा महाराज, चौथे तीन ये हो गए, एक क्या हो गया, नहीं, इसकी आवश्यकता नहीं है, हो जाएगा, बाद में कर लो, अभी चल रहा ठीक से, सब सुन रहे हैं ना? हाँ बस अब डिस्टर्ब मत करो, बाद में कल कर लेना। हाँ, जो सुन नहीं सकते आगे आके बैठो जरा, कोई बात नहीं। और ये तीन हो गए, और चौथा कौन है? चौथे हम हैं, आपको सुना रहे। आप लोगों ने रामचरितमानस पढ़ा है ना, उसमें एक कल्पना करी गई है, रूपक बांधा है, चार घाट है। एक घाट पर ज्ञान की बात हो रही है शिव जी और पार्वती जी के बीच में, एक घाट पर कर्म की बात हो रही है, देखो एक घाट पर उपासना की बात हो रही है, और चौथे घाट पर शरणागति की बात हो रही है। इसी प्रकार से भगवत गीता के भी ये चार घाट है। देखो अब दूसरी महत्व की बात, पूरी भगवत गीता सुनने के बाद धृतराष्ट्र को क्या हुआ इसका कहीं भी उल्लेख नहीं है महाभारत में। देखो धृतराष्ट्र हमारे जैसा है, कितने सत्संग सुन के रख दिए, कुछ फर्क नहीं पड़ता।
देखो, हम लोग प्रोफेशनल सत्संगी बन जाते। कोई भी महात्मा आ जाओ, हमको बदल के दिखाओ। देखो, तो एक भगवत गीता सुनी धृतराष्ट्र ने, लेकिन उस पर कोई फर्क नहीं पड़ा, जैसा का वैसा ही। देखो, दूसरी भगवत गीता संजय ने सुनी, व्यास प्रसादा श्रुतवान एतद् गुह्यमहं परम। मैंने भगवान वेदव्यास के प्रसाद से ये पूरी भगवत गीता सुनी। संजय स्वयं करते हैं, कहते हैं भगवत गीता में अंत में जाकर के। और फिर उनको क्या हुआ? वो कहते हैं कि भगवान का विश्व रूप देख करके तच्च संस्मृत्य संस्मृत्य रूपमत्यद्भुतम हरे है, भगवान का वो अद्भुत रूप सुन करके हृष्यामि च पुनः पुनः, मैं बहुत ही खुश हो रहा हूं, आनंद में हूं, मस्त हूं। ये संजय को हुआ। आप तीसरी बात, अर्जुन को क्या हुआ? देखो, अर्जुन स्वयं कहता है, नष्टो मोहः स्मृति ही लब्धा तत्प्रसादात् मयाच्युत स्थितोस्मि गत संदेहः करिष्ये वचनम तव। हे भगवान, मेरे सब संदेह नष्ट हो गए और इसीलिए आपने जो बताया वो मैं निश्चित करूंगा। तो तीन बातें हो गई और हम लोग भी सुन रहे हैं। अब हमको क्या होगा या क्या होना चाहिए या क्या नहीं होता। देखो, एक बात स्पष्ट समझ लो, भगवत गीता में भगवान ने अर्जुन को ज्ञान नहीं दिया, ज्ञान नहीं दिया जा सकता। फिर यदि कोई दिया जाएगा तो इसको ले भी जाएगा वापस, जो निर्माण होगा वो नष्ट होगा। भगवान ने अर्जुन को अंत में जाकर के ये नहीं पूछा क्या तुमको ज्ञान हो गया, ये नहीं पूछा। कच्चिद एत श्रुतम पार्थ त्वया एकाग्रेण चेतसा कच्चिद अज्ञान सम्मोहः प्रनष्टस्ते धनंजय। हे धनंजय, क्या तुमने जो सुना है ये सुन करके तुम्हारे मन से संदेह या मोह नष्ट हो गया कि नहीं हो गया, ये पूछा। और अर्जुन ने भी ज्ञान नहीं मांगा था। द्वितीय अध्याय में आप चले जाओ तो वहां अर्जुन स्वयं कहता है, कार्पण्य दोषोपहत स्वभावः पृच्छामि त्वां धर्म सम्मूढ़चेता यश्रेयस्यात् निश्चितं ब्रूहि तन्मे शिष्यस्तेहं शाधि मां त्वां प्रपन्नम। हे भगवान, कार्पण्यता के दोष से मैं अपने धर्म को भूल गया हूं। देखो, कार्पण्यता का दोष माने क्या? माने अपने पर तरस खाना। देखो महाराज, किसी अन्य व्यक्ति पर भी तरस नहीं खाना है। जब जिस पर हम तरस खाते हैं ना, उसको हम अपने से कनिष्ठ समझते हैं। करनी है तो सेवा करो, नहीं तो दूर रहो। नहीं तो केवल लिप सिंपथी, बेचारा गरीब है, खाने को नहीं है, चल बेटा ले ले, एक टुकड़ा तू ले ले। हम भगवान का अपमान कर रहे हैं। देखो, जैसे किसी अन्य पर तरस नहीं खाना, वैसे अपने पर भी तरस नहीं खाना। नहीं तो हमेशा पापो हम पाप कर्मा हम, हे भगवान मैं बहुत ही खराब हूँ, मैंने ये किया। ना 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 ना, आप साक्षात परमात्मा हो। वेदांत शास्त्र ही ये हिम्मत करता है कहने की कि आप हो, चाहे आप जानो या न जानो, चाहे आप मानो या न मानो, अपने इस परमात्मा स्वरूप को पहचानो। इसके लिए भगवत गीता है। देखो तो कार्पण्य दोषोपहत स्वभाव, ये अपने ऊपर तरस खा के मैंने अपने स्वभाव को भूल गया हूँ। अर्जुन का स्वभाव क्या था, उसका चरित्र क्या था? एक सफल योद्धा था। अर्जुन के जो अनेक नाम है उसमें एक नाम है विजय। उसको ये जो मिला था, ये पद्म भूषण वगैरह नहीं था, उसको मिला था क्योंकि उसने जितनी भी लड़ाइयाँ लड़ी थी कभी भी वो हारा नहीं था, इसीलिए उसका नाम विजय था। अब ऐसा जो अर्जुन है वो कहता है धर्म सम्मूढ़ चेता, मैं मेरे धर्म के बारे में मोह में आ गया हूँ। अब क्या थी समस्या अर्जुन की? कथम भीष्ममहं संख्ये द्रोणं च मधुसूदन इषुभिः प्रतियोत्स्यामि पूजार्हा वरिसूदन। हे मधुसूदन, भगवान कृष्ण का एक नाम मधुसूदन है, मधु नाम के राक्षस को जिसने मारा था, और अरिसूदन, जो अरि माने दुश्मन, जिसने दुश्मनों का नाश किया है। तो मानो अर्जुन भगवान को कहता है आपके नाम तो बढ़िया है, अरिसूदन मधुसूदन, और मुझे अपने गुरु को अपने दादा को मरवा करके मुझे क्या नाम दोगे कि गुरुसूदन और दादा सूदन? देखो अर्जुन की समस्या यही थी कि कैसे मैं अपने दादा को, कैसे मैं अपने गुरु को मारूं। ये कौन है? ये पूजार्ह हूं, ये पूजनीय है।
देखो, और शब्द क्या है? प्रतियोत्स्यामी, मारने की बात नहीं है। प्रतियोत्स्यामी, योत्स्यामी माने युद्ध करो। प्रतियोत्स्यामी समझो हमारे पिताजी ने हमको एक चाटा लगाया, तो क्या हम उनका हाथ पकड़ के उनको चाटा लगाएँगे? माने उनका प्रतिकार करने का भी हमको अधिकार नहीं है, मारने की तो बात ही छोड़ो। तो कथम भीष्म हम संख्ये द्रोणम च मधुसूदन इषु भी प्रतियोत्स्यामि। कैसे आप कहते हो कि मैं उनको मारूं, द्रोणाचार्य भीष्माचार्य? अब यहाँ से हम सबके जीवन की समस्या प्रारंभ होती है। अम्मा आ जाओ, अंदर बैठ लो, पैर दुखेंगे बाद में। अच्छा चली जाओ, अच्छी बात है। तो अर्जुन की समस्या क्या थी? यही हम सबकी समस्या है। अभी आपने जो हैप्पी मंत्रमाला सुना ना, पहले जो मैंने प्ले किया एक मिनट, उसमें एक बात आई थी, wherever you are, whenever you are, whatever you are, be hundred percent. आप जहाँ हो, जब हो, जो हो, सौ प्रतिशत रहो। हम कहाँ हैं अब? सत्संग में। कब? जब सत्संग चल रहा है। तो अब हम क्या होने चाहिए? सत्संगी। लेकिन सत्संगी होने के स्थान पर हम बन जाते हैं दादा, मामा, चाचा, सास, बहू। तो क्या होगा? एक बार बंबई में हमारा सत्संग होने के बाद एक अम्मा आई गोल मटोल, जैसे हम उतरे स्टेज से, हमको कहती स्वामी जी आज का आपका सत्संग मेरे बहू के लिए एकदम फिट था, आप मेरे घर में आके मेरी बहू को सुना। हमने कहा अरे महामाया, तू स्वयं आई है और फिर भी तू अपने को बदलने को तैयार नहीं, और तेरी बहू आती नहीं, उसको सुना करके वो बदलेगी। ध्यान से सुनना, सत्संग के द्वारा परिवर्तन अपने में आता है, दुनिया में नहीं आता। कितनी महत्व की बात। हम लोगों की स्थिति कैसी है? हम गाड़ी चलाते हैं और रोड पर उल्टा सीधा ट्रैफिक चलता है और गुस्सा करते हैं। अब सवाल ये है, ड्राइविंग लाइसेंस आपको मिला है कि रास्ते पर चलने वाले गाय भैंस बैलों को मिला है? हमको मिला है ना। तो ड्राइविंग लाइसेंस हमको मिला है तो हमारी ड्राइविंग करने की क्षमता उच्च हो। ये ट्रैफिक को गुस्सा करने से कुछ नहीं होता। आप देखेंगे कितने लोगों का ये स्वभाव बन जाता है, इतना गालियाँ देते रहेंगे, गाड़ी चलाएँगे, देखो कैसा बेवकूफ है, सामने आ गया। अरे बेवकूफ वो नहीं, आप हो, गाड़ी आपको चलानी है। इसी प्रकार से जीवन हमको जीना है, किसी दूसरे को बदनाम करना यह अध्यात्म नहीं है। ये क्यों होता है? क्योंकि हमने इस मंत्र को जीवन में उतारा नहीं। हम जहाँ है, जब है, जो है, सौ प्रतिशत रहो।
फिर हम अपने मन को लेकर के कंप्लेन नहीं करेंगे। हमको जितने भी प्रश्न पूछने वाले होते हैं ना, प्रश्न नहीं होती उनके पास, उनके पास कंप्लेन होती है। और एक सबसे ज्यादा बड़ी कंप्लेन, स्वामी जी आपको क्या होता है, शादी करके दिखाओ। माने किसी ने शादी करी, ये कोई क्वालिफिकेशन है? जैसे गवर्नमेंट जॉब के लिए एक कोई तो क्वालिफिकेशन होता है ना, आप शेड्यूल का शेड्यूल ट्राइब ये हो वो हो, तब आपको मिल जाएगा, चाहे लायक हो ना लायक हो। इसी प्रकार से अध्यात्म में हम गृहस्थ है, अरे गृहस्थ है तो क्या खास बात है। देखो, अपने कमियों को जस्टिफाई नहीं करना, हमको चलना है आगे। अच्छा महाराज, जब अर्जुन ने ये कहा तो अर्जुन की समस्या क्या थी? वो युद्ध के मैदान में था, तो युद्ध के मैदान में वो दादा का पोता है या गुरु का शिष्य है कि भाइयों का भाई है कि युद्ध में योद्धा है? कितनी सिंपल बात। पूरी जो भगवत गीता भगवान ने बताई वो इसी अर्जुन के प्रश्न को बताई। तो कहते हैं, कार्पण्य दोषोपहत स्वभाव पृच्छामि त्वाम धर्म सम्मूढ़ चेता। मैं धर्म से बारे में सम्मोह में पड़ गया हूं, इसलिए मैं आपसे पूछता हूं, क्या यह श्रेयस्यात् निश्चितम ब्रूहि तन्मे, जो मेरे लिए योग्य होगा वही आप मुझे बताइए। देखो, हम हमारे कन्हैया लाल के सामने जाके खड़े होते और क्या कहते, भगवान अमुक अमुक बातें करो, हमारे लिए क्या योग्य है ये हमसे ज्यादा हमारे भगवान जानते हैं। अभी आते समय हमने अम्मा को बताई थी बात, केवल अपने जीवन के अनुभूतियों का योग्य विश्लेषण करो, आप कभी दुखी नहीं होगे। जैसे कई बार अपने दांत में दर्द होता है, तो दांत में जो दर्द हुआ वो हमको परेशान करने के लिए दिया है क्या, कि ये बताने के लिए यार तुम्हारे दांत में गड़बड़ी है उसको ठीक करा लो, दुखी होने के लिए नहीं दिया, वो एक वार्निंग दिया है, गड़बड़ी है ठीक कर लो। इसी प्रकार से हमारे जीवन में अच्छी बुरी घटनाएं, मान अपमान, लाभ हानि, दोस्त दुश्मन, ये सब जब आते हैं ना, तो ये इसलिए आते हैं, हे तुम जहां आए हो उस प्रयोजन को भूल गए हो, इधर उधर भटक रहे हो, वापस आ जाओ।
देखो संतो, ये बात स्पष्ट समझ लेना, इसमें कोई कॉम्प्रोमाइज नहीं। यही हमारा देह, इसी देह में होते हुए हमारे माध्यम से कन्हैया लाल प्रकट हो। भगवान के दर्शन के चक्कर में मत भटकना इधर उधर। भगवान को हमारे माध्यम से प्रकट होने दो। भय प्रकट कृपाला दीन दयाला। भगवान प्रकट होते हैं, भगवान का जन्म नहीं होता। भगवत गीता में कहा है, अजोपि सन्नव्ययात्मा भूतानामीश्वरोपि सन् प्रकृतिम स्वामधिष्ठाय संभवामी आत्ममायया। तो मैं जन्मता नहीं हूं, मैं अजा हूं, मेरा जन्म नहीं, फिर मैं प्रकट होता हूं। अब ये प्रकटीकरण को समझो। छोटी <clears throat> आप सभी गृहस्थ है, <clears throat> आपके छोटे बच्चे, छोटी बच्ची एक साल की दो साल की धीरे धीरे बढ़ रही है, पंद्रह पंद्रह नहीं बारह तेरह साल की हो जाती है, तब वो जवान होने लग जाती है, प्यूबर्टी आ जाती है। तो ये जो प्यूबर्टी उस लड़की में आई, क्या बाहर से आई? उसी में थी। कैसी थी? अव्यक्त थी। इसी प्रकार से भगवान बाहर से नहीं आएँगे हमारे पास, हम में जो भगवान है, परमात्मा है, उनको प्रकट होने दो। देखो, और इसके लिए ये भी जानना जरूरी है कि भगवान क्या है, तो पता चलेगा। भगवान हम सब जानते हैं, पढ़ते हैं, सच्चिदानंद भगवान की जय। सत माने स्वयं जियो, दूसरे को जीने दो। मन में कभी भी ये बुरे विचार मत लाना, अब तो मुझे आत्महत्या ही करनी है, अब तो जीवन खत्म हो गया, अब मैं जी के क्या करूँगा। नहीं, आपको देह को नष्ट करने का कोई अधिकार नहीं। ये देह आपने निर्माण नहीं किया। जैसे ये सुंदर मंदिर है, हम कहेंगे यहाँ बुलडोजर चलाओ, हमारा कोई अधिकार नहीं। इसी प्रकार से ये जो देह है, माँ बाप ने निर्माण किया है, हमको रहने के लिए किराए पे दिया है, और हम गुंडागर्दी करके घुस गए, तो मेरा ही देह हो गया, मैं हो गया। इसीलिए देह जो हमको मिला है, इसी के माध्यम से प्रभु को प्रकट होना है। तो हम जिए, अन्य को जीने दें। फिर वही भगवान चित स्वरूप है, सच्चित आनंद। तो स्वयं धोखा न खाए, एकदम अलर्ट जीना है। ऐसे नहीं कि कोई भी आकर के हमको बेवकूफ बना के चला जाए, नहीं, एकदम जागृत रहो।
और उसी प्रकार से किसी को भी धोखा नहीं देना है। तो हम भी धोखा ना खाए, अन्य को धोखा न दे। और तीसरी बात, आनंद स्वरूप। कभी भी अपने दुखी होने को जस्टिफाई मत करो। किसी भी हालत में अपने दुख को जस्टिफाई मत करो। स्वामी विवेकानंद कहते थे कि हम लोग बाथरूम में जाते हैं ना, नहा धो करके वापस आए, मेकअप पूरा किया, जितना पोतना पातना था कर लिया। वो कहते थे, आपका मेकअप पूरा तब तक नहीं हुआ जब तक के बाहर निकलते समय आपके चेहरे पर मुस्कान नहीं है। दुनिया में घूमना है तो जैसे बाकी का सब मेकअप करते हैं, चेहरे पर मुस्कान होना चाहिए। देखो, तब जाकर के जीवन है। दुख किसके जीवन में नहीं है? एक के जीवन में नहीं है, मुर्दे के जीवन में। जिंदा है इसीलिए दुख है। देखो, तो अपने दुख को लेकर के ये मत समझना कि मैं बड़ा पापी हूँ, पता नहीं मेरे जीवन में क्यों दुख आते। हर एक के जीवन में दुख आते हैं। भगवान कृष्ण की जीवनी पढ़ लो आप, उनके जीवन में जितने दुख थे हम तो कल्पना भी नहीं कर सकते। आखिर में जाकर के उनके ही पुत्रों ने उनको परेशान किया था। तो जब भगवान के पुत्र उनको परेशान करते, हमारे कबूतर क्या करेंगे? लेकिन उसी में फंसे हुए पूरा जीवन बच्चों को लेकर के। देखो संतो, इसीलिए अर्जुन की समस्या यही थी कि मैं कैसे करूं, क्या करूं, ये समस्या बाहर से नहीं आई। अब बताओ, भीष्माचार्य, द्रोणाचार्य क्या वो बेवकूफ थे? उनका तो पोता था, उनका शिष्य था, उनको कोई समस्या नहीं थी। अर्जुन को समस्या थी। जो आदमी ज्यादा शाना होता है ना, उसको समस्या होती है। एक भाग आता है महाभारत के प्रथम भाग में, जब युद्ध शुरू होना था, समझो कल शुरू होना है, तो धृतराष्ट्र ने क्या किया, पहली रात संजय को भेज दिया पांडवों के टेंट में और कहा उसको जाकर के ऐसा ऐसा बताओ। बड़ा श्रूड पॉलिटिशियन था वो। तो उसने संजय गए, भगवान कृष्ण और पांचों पांडव बैठे हुए थे।
और संजय जैसे गए तो सबने उनका आदर सत्कार किया, बुलाया, आइए बैठिए। उन्होंने अपना शुरू कर दिया, देखो तुम्हारे चचा कह रहे हैं कि मेरे पुत्र तो गए बीते हैं, मानते ही नहीं कोई बात, मैं तो तंग आ गया उनसे, लेकिन तुम तो अच्छे हो, धर्म का पालन करने वाले हो, तुम बड़ों का आदर करते हो, इसीलिए मैं तुमसे ही विनती करना चाहता हूँ कि देखो ये युद्ध में अपना ही कुल नष्ट होने वाला है, इसीलिए ये युद्ध से वापस चले जाओ। और तुम तो शक्तिशाली हो ना, कहीं दूसरे जगह में बना लेना राज्य अपना, यहीं पर क्या पड़ा है, अपने फैमिली का नाश हो रहा, इधर ध्यान दो बेटा, प्लीज मेरे लिए इतना करो। क्या तुम अपने चाचा के लिए इतना भी नहीं कर सकते? और ऐसी उनके मन में भ्रांति डाल दी। उस समय हमारे कन्हैया लाल वहां थे। भगवान ने कहा कि पांडवों के तरफ से मैं बोलूं क्या? तो कौन कहेगा ना? देखो कितनी बढ़िया बात है। समझो मैं आपको पूछूं, क्या आप मेरे से प्रेम करते हो ना? तो आप कहोगे ना, ना हाँ जी। उसी प्रकार से भगवान ने कहा, क्या मैं पांडवों के तरफ से बोलूं? पांडवों ने कहा हाँ बोल दो। उन्होंने कहा जाके बोल दो युद्ध होगा, जाओ। और वो चले गए। अब ये पांच बचे रहे। भगवान ने सबको कहा अपने अपने टेंट में जाओ, कल सुबह से युद्ध में तैयार होना है। और फिर युधिष्ठिर को कोई समस्या नहीं, जो निर्णय ले लिया है उसको एग्जीक्यूट करना है। Plan your work, work your plan. दूसरा भीम, भीम को कोई समस्या नहीं थी। उन्होंने पहले ही प्रतिज्ञा कर ली थी कि दुशासन के छाती को फ्रिज के जैसा खोलूंगा, उसमें से उसके दिल को कोका कोला की बोतल के जैसा उठाऊंगा और पी जाऊंगा, और वो करता है वैसे। देखो, तो युधिष्ठिर को कोई समस्या नहीं थी और भीम को कोई समस्या नहीं थी। जुड़वे जो बचे थे नकुल सहदेव, वो सबसे इंटेलिजेंट थे। मैं आपको एक टेक्निक बताता हूं, ट्राई करके देखो, जीवन में कभी दुखी नहीं होगे। कौन सी टेक्निक है? आप हमेशा पीछे खड़े रहो, कभी भी लीडर मत बनना। जैसे हम यहां आए, अब हमारा लीडर यहां कौन है? गिरीश है। हमको स्वामी जी चलना है क्या लेक्चर के लिए? हाँ चलो, नहीं तो हम अपने बैठे हैं आराम से। फिर वहां जाना है, वहां चलो। देखो जब हम यहाँ आए, हमको कहाँ रहना है हमको चिंता नहीं, हमको कहाँ खाना है हमको चिंता नहीं, हमारे कपड़े कौन धोएगा हमको चिंता नहीं, हमको कहाँ से वहाँ कौन ले जाएगा हमको चिंता नहीं। कितना आनंद है। अब कोई हमारे लिए विचार कर रहा है, चिंता ही नहीं, रिलैक्स।
लेकिन हर जगह में मैं चाहता हूँ ऐसा होना चाहिए, मैं चाहता हूँ वैसे होना चाहिए, और जिंदगी भर दुखी रहो। बी ए फॉलोअर। तो ये नकुल सहदेव जो थे दोनों, ये सबसे इंटेलिजेंट थे। उनका निर्णय था, हमने बड़े भैया के पीछे चलने का निर्णय ले लिया है ना, अब वो कहते युद्ध करो तो करो, नहीं तो नहीं करो, रिलैक्स। तो चारों का हिसाब हो गया, युधिष्ठिर, उसके बाद भीम, नकुल, सहदेव, अब एक बचा अर्जुन सिंह। अब देखो अर्जुन सिंह की क्या बात है, जहाँ विचार करने की आवश्यकता नहीं वहाँ विचार मत करो। मैनेजमेंट का एक सिद्धांत है, plan your work and work your plan. Planning ही करते रहेंगे, काम भी तो करो ना। तो उसने यही शुरू कर दिया। और आप देखेंगे जो अर्जुन के प्रथम अध्याय में जो श्लोक है वो उसी शब्द को बताते हैं जो संजय ने इन पांडवों को बताया था। वही कहता है कि देखो हम बड़ों को कैसा मारे, और देखो वो तो बेवकूफ़ है लेकिन हम तो समझदार है ना, तो हमको ये नहीं करना चाहिए, इसके द्वारा हमारा कुल का नाश होगा। देखो स्त्रीषु दुष्टाशु वार्ष्णेय जायते वर्ण संकरः, जितनी बातें संजय ने बताई थी वो धर्म की बातें अर्जुन भगवान कृष्ण को बताता है। भगवान कृष्ण को क्या मालूम है धर्म क्या है अधर्म क्या है, भगवान कृष्ण को सिखा रहा है। देखो इसीलिए नारद भक्ति सूत्र में एक सूत्र आता है, दुस्संगः सर्वथैव त्याज्या, दुस्संग में ना रहो। और दूसरी महत्व की बात, एक बार हमको अमेरिका से एक अम्मा का फोन आया, बोले स्वामी जी मेरी लड़की है वो ऐसे ऐसी क्लास में जाती है और वहाँ के जो बच्चे हैं उसके क्लासमेट वो हमारे हिंदू धर्म को लेकर के उल्टी सीधी बात करते हैं, तो तुम्हारे 33 करोड़ देव है, कैसा होता है हमारा, देखो एक ही गॉड है और एक ही मंदिर है और एक ही सब कुछ है, तो इसको मैं कैसे समझाऊं? हमने कहा देखो ये समझाने का अधिकार तुमको नहीं है। अनधिकार चेष्टा नुकसान करती है, हर एक में अधिकार होता है। देखो ये इतनी महत्व की बात है। महाभारत में ही एक दूसरा ग्रंथ आता है जिसको कहते हैं सनत सुजातीय।
बहुत सुंदर ग्रंथ है। उसमें ये पूरा बताया है, मृत्यु असंभव है, कोई नहीं मरता, मृत्यु असंभव है। उसमें कथा ऐसी आती है कि विदुर जी ने बहुत सारी बातें धृतराष्ट्र को बताई। धृतराष्ट्र कहते हैं, क्या ऐसी कोई बात है जो मुझे मालूम नहीं कि तुमको मालूम है केवल? बोले हाँ जी है। कौन सी? बोले मृत्यु असंभव है। मृत्यु असंभव है? रोज तो लोग मर रहे हैं, आप कहते मृत्यु असंभव है, मुझे बताओ क्या है? कहते देखो मैं जानता हूं, मैंने सीखा है, लेकिन किसी को सिखाने का अधिकार मुझको नहीं है। कितनी महत्व की बात है। यदि अनधिकार चेष्टा करें तो हम अपना सत्यानाश कर लेते हैं, और इसीलिए मैं नहीं बता सकता। बोले फिर मैं अपने गुरु महाराज का आह्वान करता हूं, वो आपको बताएंगे। फिर उन्होंने सनत कुमार जी का आह्वान किया, सनत कुमार जी आए और उन्होंने फिर ये पूरा का पूरा ज्ञान धृतराष्ट्र को दिया। इसी प्रकार से ये इतनी सारी बातें संजय के सुनने के बाद अर्जुन भगवान कृष्ण को उपदेश करने लग गया। और आप एक महत्व की बात देखेंगे, भगवान कृष्ण ने जो किया वो आवश्यक था। जैसे हमारे जीवन में दुख आना आवश्यक है, जिसके जीवन में दुख नहीं है वो मुर्दा है, बहुत आवश्यक है। इसको समझ लो, बाकी सब ठीक हो जाता है। देखो कैसे भगवान ने निर्माण किया दुख अर्जुन के जीवन में। अर्जुन तो आया था युद्ध करने के लिए, इतने सालों तक जंगलों में थे वो लोग, तो उन्होंने उस समय में कुछ भगवान का नाम इसे कुछ नहीं किया, जो कुछ किया था केवल युद्ध करना है, यही एक संकल्प को दृढ़ किया था। अच्छा महाराज, और युद्ध के मैदान पर आ गए, पूरी तैयारी के साथ आप इनको नेस्तनाबूद कर देंगे। और उसी एरोगेंस में, उसी गुस्से में आकर के अर्जुन भगवान को आज्ञा करता है, सेनयोर उभयोर मध्य रथम स्थापय मे अच्युत, हे अच्युत दोनों सैन्यों के बीच में मेरा रथ ले चलो। देखो अब यहां एक छोटी सी बात है, बहुत सूक्ष्म है, कई लोग भूल जाते हैं इसको। भगवान कृष्ण को बताया था दो सैन्यों के बीच में मेरा रथ ले चलो, तो वो रथ को कहां खड़ा करना था इसका पूरा डिसीजन भगवान कृष्ण के हाथ में था।
समझो, कल्पना करो, यदि भगवान ने अर्जुन का रथ दुशासन के सामने खड़ा करता तो अर्जुन के मन में कोई संदेह आता क्या, युद्ध करूँ या ना करूँ? भगवान ने क्या किया? भीष्म द्रोण प्रमुखतः सर्वेषां च महीक्षिताम उवाच पार्थ पश्यैताम समवेतान कुरुनिति। सभी को छोड़ करके भगवान ने अर्जुन का रथ भीष्माचार्य द्रोणाचार्य के सामने खड़ा कर दिया और इतना ही नहीं, चाबी भी भर दी और कहा कि तुमको अपनों से युद्ध करना है, हो जाओ। ऐसा जब अर्जुन ने देखा सुना, एकदम वो पंचर हो गया। देखो, गांडी वस्त्रम सते हस्तात् त्वक्चैव परिदह्यते न च शक्नोम्यवस्थातुम भ्रमतीव च मे मनः। देखो, मैं एकदम एकदम पागल हो गया हूं, दिमाग काम नहीं कर रहा। <clears throat> दिमाग काम नहीं करता है तो बड़ों को जाकर के पूछो। देखो, तीन चार बातें आपको बताते हैं। <clears throat> जब आप बहुत प्रसन्न होते हो ना, किसी को वचन मत देना। एक बार दशरथ जी बड़े प्रसन्न थे क्योंकि कैकेयी ने उनको मदद करी थी युद्ध में एक बार, और कहा था मैं बड़ा प्रसन्न हूं, क्या चाहिए मांग लो। तीन वर मांगे, पूरा रामायण तैयार हो गया। जब प्रसन्न हो किसी को भी वचन मत देना। जब गुस्से में हो तो किसी के साथ डिस्कशन मत करना, और जब कंफ्यूज हो तब डिसीजन मत लेना। अर्जुन ने यही कहा, भ्रमती वच मे मनः, मेरा मन एकदम कंफ्यूज हो गया है, और फिर भी कहता है एतान्न हन्तुमिच्छामि घ्नतोपि मधुसूदन इषु भी प्रतियोत्स्यामि पूजार्हावर। देखो, यदि ये मुझे आके मारे तो भी मैं युद्ध नहीं करूंगा, ठीक? मैं इनको नहीं मार सकता। जब तुमने बता दिया है तुम विचार नहीं कर सकते हो तो निर्णय क्यों ले रहे हो? कितनी महत्व की बात है। ये बात हमको समझनी है भगवद गीता से। अच्छा महाराज, ये होने के पश्चात अर्जुन ने जो बातें कही प्रथम अध्याय में, आप ध्यान से सुनना, धर्म सिद्धांत के अनुसार वो सौ प्रतिशत ठीक थी। युद्ध में इतने लोग मरे जाएंगे, उसके बाद, अम, समाज ऐसा विकृत हो जाएगा कि जहां केवल स्त्री ही स्त्री रहेगी, पुरुष तो सब मारे गए युद्ध में। और फिर ऐसे समाज पर बाहर के मुगल लोग आकर के अत्याचार करेंगे, कन्वर्ट करेंगे, फिर क्रॉस ब्रीडिंग होगा। ठीक?
शंकरो संकरो नरका यैव कुलज्ञानाम कुलस्य च, ये वर्ण संकर हो जाएगा और पूरा सत्यानाश होगा। और फिर ऐसे वर्ण संकर वाले जो है वो पिंडदान नहीं करेंगे और उनके जो पूर्वज है वो नरक में तड़पते रहेंगे। कितनी बातें बताई, सब की सब ठीक थी, लेकिन रेफरेंस गलत था। देखो संतो, शास्त्रों को समझना है ना तो दो चीजों का आवश्यक है, किस संदर्भ में कही गई और किसको कही गई। बिना संदर्भ के यदि हम किसी भी विचार का विश्लेषण करेंगे तो उसमें कंफ्यूजन के सिवा और कुछ नहीं आएगा। तो जब ये सब बातें भगवान ने अर्जुन को कही, उसके पश्चात अर्जुन ने ये निर्णय लिया कि मैं नहीं करूँगा युद्ध, और एकदम रथ से नीचे उतर गया और चुप होके बैठा। अब देखो भगवान ने ये क्यों किया ऐसा? अर्जुन के, वो तो बेचारा आया था युद्ध करने के लिए, उसके मन में कंफ्यूजन क्यों डाल दिया? देखो ये बात हमको सबको समझनी है। आप लोगों ने, हर एक ने, हम लोगों ने, सबने सपने बहुत देखे हैं ना। आपको समझो सपना बहुत बढ़िया है, <coughs> आप सपने में बढ़िया एक मोटरसाइकिल लेकर के कहीं दूसरे देश में, फिनलैंड में गए हैं और बढ़िया चला रहे, सपने में हो, अभी मत जाना, सपने में घूम रहे हैं और बढ़िया आपकी गर्लफ्रेंड पीछे बैठी है, ऐसा सपना टूटेगा नहीं। फिर उसी सपने में वही मोटरसाइकिल कहीं गड्ढे में गई और गिर गई, एकदम सपना टूट जाता है ना। इसी प्रकार से ये जागृत सपना जो है ना, जब तक के गुडी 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 चल रहा है, टूटेगा नहीं। ये जागृत सपने से बाहर आने के लिए एक एक्सीडेंट होना आवश्यक है। ये वही दर्द दिल है जो उनको पाता है, ये वही दर्द दिल है जो उनको पाता है। भगवान भला करे उनका जो दिल दुखाता है। देखो कितनी महत्व की बात है। लेकिन हम ये सोचते हैं पता नहीं मेरे जीवन में ऐसा क्यों आया। तुम उसके लिए लायक हो। अब तुम्हारे जीवन का प्रयोजन वही तमाकू वही चूना रगड़ के खाना नहीं है। कुछ और सोचो, कुछ और देखो। देखो संतो, इसीलिए ये जो प्रसंग है भगवत गीता का, भगवत गीता का उपदेश होने के पहले का ये प्रसंग हमको जानना आवश्यक है। अब और आगे चलते हैं। देखो, भगवान ने अर्जुन को जितनी बातें बताई है सबको योग कहा है। जैसे ओम तत्सदिति श्रीमद्भगवद्गीतासु उपनिषत्सु ब्रह्म विद्यायां योगशास्त्रे कृष्णार्जुन संवादे पुरुषोत्तम योगो नाम पंचदशोऽध्यायः। योग बताया है। अब योग का क्या तात्पर्य है? योग का तात्पर्य है मीन्स, मीन्स माने हम यहाँ कार योग से आए, माने कार में बैठ करके यहाँ आए। अब कितनी भी आपकी महँगी कार हो, पहुँचने के बाद उसको बाहर ही रखना है। फिर कार से हम उतरे, चप्पल पहन के आए, चप्पल कितनी भी महत्व की हो उसको बाहर रखना है। तो योग माने मीन्स। अब जो भी हम लाते हैं या जिसका उपयोग करते हैं उसको एक समय के बाद त्याग ही करना है, इसको कहते उपाय। एक ग्रंथ है शिवसूत्र, उसमें चार उपाय बताए हैं। उपाय का मतलब क्या है? जो हमको करीब पहुंचाता है। उप माने करीब, उपवास भगवान के नजदीक जाके बैठना, खाने का नहीं सोचना। तो जो उपाय है जो हमको भगवान के पास ले जाता है, तो कार हमको घर से उठा करके मंदिर के पास ले आई, अच्छा है सब कुछ है, लेकिन उसकी मर्यादा है, उसके आगे नहीं आ सकते। फिर चप्पल हमारे पैरों को ठीक रख करके दरवाजे तक ले आई, उसकी वही जगह है। इसी प्रकार से हम जो भी साधना कर रहे हैं उसकी एक मर्यादा है और उसका एक प्रयोजन है। तो हमारे जीवन में क्या-क्या बातें हैं? एक तो है देह, देह से हमको कर्म करना है। दूसरा है हमारे पास वाणी, वाणी से हमको बोलना है। तीसरा है हमारे पास मन, मन से हमको चिंतन करना है। अब हम क्या करते हैं, शरीर से कर्म करते हैं, लेकिन किस लिए? अपनी इच्छाओं को पूरा करने के लिए। देखो कितनी सिंपल बात है। हम कुछ भी करते हैं तो पहला प्रश्न, मुझे क्या मिलेगा? एक बार हमारे वृंदावन की बात है, एक सज्जन आके हमको पूछते हैं, स्वामी जी महाराज ये बताइए, ये भगवान का नाम लेके क्या मिलता है? हमने कहा कुछ नहीं मिलेगा। फिर हम क्यों लो, मत लो, भगवान को जरूरत नहीं है हम उनका नाम ले, जरूरत अपनी है। जब हमारे दिमाग में ये विचार आता है ना कि अमुक करने से मुझे क्या मिलेगा, तो हमने अभी अध्यात्म में प्रवेश नहीं किया।
कुछ नहीं मिलना है। नहीं तो पूरा जीवन इतना ही, मैंने इतनी मालाएँ फिराई, कुछ नहीं हुआ। किसको कुछ नहीं हुआ? माला को। परिवर्तन आना है हम में, और परिवर्तन एक ही है कि living at zero complaint level. हमको किसी से शिकवा नहीं। देखो, जेही विधि राखे राम तेही विधि रही है, कहते हैं लेकिन जीते नहीं। देखो महाराज, तो कर्म का तात्पर्य इच्छाओं की पूर्ति नहीं है। कर्म का तात्पर्य है अंतःकरण शुद्ध होवे। हमारे अंतःकरण में, हमारे मन में दो रोग है। एक को कहते हैं राग, दूसरे को कहते हैं द्वेष। दो ही रोग है, तीसरा नहीं। और ये राग द्वेष निर्माण कैसे होते हैं? हमारे जगत जीवन में जो भी कुछ आता है उसको लेकर के हमारे मन की दो रिएक्शन होती है। देखो, जैसे समझो ये गिलास है, इसको मैंने देखा, देखने के बाद अब मन के उसके ऊपर में दो रिएक्शन होगी। एक रिएक्शन, ये अच्छा है, चांदी का है, उठा के ले जाओ क्या, राग। दूसरा, अच्छा है चांदी का, पता नहीं क्यों रखा है, द्वेष। हमारा मन दुनिया के साथ रिएक्शन करता है, तो ये दो कारणों से, राग और द्वेष। <clears throat> जैसे उदाहरण हम बताते हैं, हमको बैंगन बिल्कुल पसंद नहीं। अब क्या कारण है? कोई कारण नहीं। डिसलाइकिंग या द्वेष के लिए कोई कारण नहीं होता। पंजाबियों के घर में जाओ, उनके यहाँ बैंगन का भरता जो है वो डेलिकेसी होती है। देखो महाराज, अब उनको पूछो आपको बैंगन का भरता क्यों अच्छा लगता है, उनको ही उत्तर नहीं क्यों अच्छा लगता है। मुझे क्यों अच्छा नहीं लगता उसका भी कोई उत्तर नहीं। माने क्या, राग द्वेष के पीछे कोई भी विचार नहीं है। और हमारा पूरा जीवन किसके द्वारा चल रहा है? राग द्वेष को लेकर के। तो कर्म किस लिए करते हैं? अपने अंतःकरण से राग द्वेष को मिटाने के लिए कर्म किए जाते हैं। देखो संतो, राग द्वेष को दृढ़ करने के लिए नहीं। अब कैसे देखो, समझो हम माँ है, तो माँ का कर्म क्या है? पुत्र जब तक के छः सात साल का होता है तब तक खूब प्यार करो, लाड करो, सब कुछ करो। फिर सात से तेरह साल का होता है, डिसिप्लिन करो।
फिर तेरह से उन्नीस साल का होता है, उसको इंस्पायर करो, गाइडेंस दो। और जब बच्चा उन्नीस साल का हो गया, अब उसको दोस्त के रूप में स्वीकार करो। लेकिन हमारे हिंदुस्तानी बात क्या है, जब एक बच्चा पैदा होता है तो उसके साथ पूरा कस्बा पैदा हो जाता है। माँ बाप, दादा दादी, नाना नानी, चाचा चाची, मामा मामी, पूरा का पूरा कस्बा पैदा हो गया। इन सब में बच्चा बड़ा होता है, बाकी बड़े होते ही नहीं। देखो, हमारे बेंगलोर की बात है, हम किसी पंजाबी यहाँ गए थे, तो हम जाकर के उनकी जो माँ थी, बूढ़ी माँ थी, 98 नॉट आउट, तो हम जा कर के उनके पास गए, उनको नमस्कार किया। मैंने कहा माँ कैसी हो, ठीक ठाक हो? स्वामी जी मेरे बच्चों को बताओ, वो मानते नहीं मेरी बात। नहीं मानते आपकी बात, बुलाओ उनको। फिर बुलाया, राजू इधर आ जा। राजू आया। कौन था राजू? Retired brigadier. अब ये बुढ़ाऊ माँ कहती है, बच्चे मेरी बात मानते नहीं। अरे कब बड़ी होगी तुम? इसी को कहते हैं आसक्ति, और इसी में फंसे रहते हैं। देखो, अपने यहाँ एक सिद्धांत है वानप्रस्थाश्रम, जो कहते हैं ना वर्णाश्रम व्यवस्था। आश्रम माने ब्रह्मचारी आश्रम अध्ययन का समय, गृहस्थाश्रम जिंदगी का समय, फिर वानप्रस्थाश्रम, अब आपके बच्चे बड़े हो गए, उनका विवाह हो गया, नौकरी लग गई, अब वो अपने पैर में खड़े रहते हैं, अब आप उनके जीवन से दखल लेना बंद करो। चौबीस घंटे बारह महीने उसी में चिपके हुए हैं। देखो महाराज, आपको दुख होगा मैं जो बता रहा हूँ, लेकिन सत्य बता रहा हूँ, मुझे झूठ बोल के कुछ मिलना नहीं है। अमेरिका की बात है, एक लड़की जब हम छोटी थी तब हम जानते थे उसको, अब वो बड़ी हो गई, अब वो भी माँ हो गई बड़े बच्चों की। जब वो दूसरे बार प्रेग्नेंट थी तो उसने अपने माँ को बुलाया था मदद करने के लिए इंडिया से। वहाँ पहुँचने के बाद वो माँ अपनी बेटी को मदद भी करती थी, वो भी माँ भी ऐसी ऑर्डिनरी पढ़ी लिखी थी, बहुत सारा गीता पर प्रवचन भी करती, सब कुछ करती थी। अच्छा महाराज, एक बार मुझे उसका फ़ोन आया, उस समय मैं अमेरिका में ही था, तो उसने कहा स्वामी जी आप कहाँ हो? मैंने बोला मैं यहाँ हूँ। अरे मैं भी यहीं हूँ, मैं आपको मिलने आऊँगी, मुझे आप कॉन्टैक्ट एड्रेस भेज देना, लोकेशन भेज देना। मैंने भेज दिया उसको। शाम को आ गई वो, हम लोग खाना खा रहे थे, खाना वाना खा लिया। बोले स्वामी जी थोड़ा वॉक करते, आठ महीने की प्रेग्नेंट थी वो। मैंने धीरे धीरे चलो, दौड़ा भागी मत करो, मुझे डर लगता है इन चीज़ों से।
तो फिर हम गार्डन में धीरे धीरे चल रहे थे और उसने चलते समय मेरा हाथ पकड़ा और अपना कन सर मेरे कंधे पर रोने लगे। हमने यार रोना धोना बंद करो, मेरे कपड़े खराब होते, रोना बंद। फिर स्वामी जी आज सुबह मैं जब गई थी ऑफिस में, जाते समय मम्मी को मैंने कह दिया, तुम चली जाओ मेरे घर से, चली जाओ इंडिया, मुझे जरूरत नहीं तुम्हारी। और मैं चली गई ऑफिस में, और दिन भर मैं भी दुखी, घर में वो भी दुखी। फिर मैं चुप रहा, मैं, मैं क्या, मैं क्यों दुखी हूँ? तो उसने कहा स्वामी जी जब से वो आई तीन महीने हो गए, रोज उठ करके वही बात, मेरे भाई की पत्नी कैसी खराब है, एक दिन, दो दिन, चार दिन, रोज का रोज वही, क्या मैं जाके उसको मार डालूं? फिर मैंने कहा तुम यहां आई किस लिए? मुझे मदद करने के लिए आई हो कि मुझे परेशान करने के लिए आई हो? चली जाओ अपने घर, मुझे नहीं चाहिए तुम। ध्यान से सुनना, बच्चों को जब बड़ों को ऐसा कहना पड़ता है ना, उनको खुशी नहीं होती, दर्द होता है, दुख होता है। लेकिन हम बड़े समझते नहीं। देखो संतो, इसको कहते हैं वानप्रस्थाश्रम। जहां हमारी आवश्यकता नहीं वहां से निकल जाओ। जैसे हम गिरीश के यहां आए, कल आए तो खुश था, आज ज्यादा खुश हो गया, कल और खुश हो जाएगा। जैसे जैसे मेरे जाने का दिन आता है नजदीक, वो ज्यादा ज्यादा खुश हो जाता है। और सातवें दिन खुशी के शिखर पर पहुंच जाएगा, स्वामी जी गए। देखो महाराज, यदि इनको पता होता ना यहाँ आके मैं टिकने वाला हूं, तो फिर रोज ऐसी परेशानी करेंगे कि कब निकल जाएंगे यहाँ से। देखो संतो, जहां हमारी आवश्यकता नहीं होती वहां मत जाओ। देखो हम लोगों ने अपना जीवन बर्बाद कर लिया है, अब बच्चों को उनका जीवन बर्बाद करने दो। नहीं नहीं, हमको मदद करना चाहते हैं कि कैसा बर्बाद जल्दी हो सकता है। इसको हम आसक्ति कहिए, आसक्ति नहीं है, ये जा सकती, टिकती नहीं। इसीलिए संतो धीरे धीरे ये सब बातें हृदय में उतरती है। तो ये सब का निचोड़ क्या निकला? यही निकला कि हमको इस दुनिया में हम जहां है, जब है, जो है, सौ प्रतिशत रहना है। तो वानप्रस्थाश्रम में आए, इसके आने के पश्चात अब दुनिया से अपने आप को हटा लो, बहुत हो गया।
उसके पश्चात अब तैयारी करें कि अपने माध्यम से प्रभु प्रकट हो। और ये कब होगा कि जब हम जो भी कुछ करना था बढ़िया से बढ़िया किया, अब मन में कोई रिग्रेट्स नहीं है। बुढ़ापे में दो कारणों से व्यक्ति दुखी होते हैं। एक कारण है कि जब मैं जवान था उस समय मैंने ऐसा गलत क्यों किया, जिंदगी भर उस बोझे को ढोते रहेंगे। जब मैं जवान था तब मैंने ये करणीय था, क्यों नहीं किया। दो बातें। और उसकी जो चोट है इतनी गहरी होती है, और बुढ़ापे में फिर वही जो ऊपर ऊपर आने लग जाती है, फिर आदमी अपने आप से परेशान रहता है। देखो, अपने हमने जीवन ठीक से जिया है कि नहीं जिया है कैसे पता चले? एक ही इसके सिंपल उदाहरण लक्षण है, मन में कोई ग्लानि नहीं, कोई ग्लानि नहीं, नो रिग्रेट्स। और इसके लिए जो कर्म योग का सिद्धांत है कि हम जगत में कुछ पाने के लिए कुछ नहीं करें, अंतःकरण को शुद्ध करने के लिए करें। तो कर्माणि चित्त शुद्ध्यर्थम, पाना तो बहुत हो गया, हम कर्म इसलिए करते हैं ताकि हम आलसी ना बने। अब देखो, हम आपको बताते हैं, हम साल भर भटकते रहते हैं, तीन सौ पैंसठ दिन में तीन सौ पैंसठ दिन हमारे लेक्चर चलते हैं, रोज दो लेक्चर। अब हमको क्या मिलता है इसमें से? कई लोग हमको पूछते भी है, स्वामी जी आपके आगे पीछे कुछ नहीं, ना आश्रम ना इंस्टीट्यूट ना कुछ, ना चेले ना चपाते, आप क्यों दौड़ा भागी करते हैं? हमने कहा ठीक है, धन्यवाद मेरे लिए इतनी सहानुभूति दिखाने के लिए, आज के बाद मैं आपके घर आके टिकूंगा। बोले नहीं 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 नहीं, ऐसी बात नहीं। देखो महाराज, ये स्पष्ट समझ लो, कहीं भी किसी को कहना न पड़े कि आप जाने का क्या लेंगे। इसी प्रकार से सत्संग, हम सत्संग नॉर्मली एक घंटा और पाँच सात मिनट करते हैं एट ए टाइम। एक हमारे अच्छे मित्र है, बहुत बड़े महात्मा है। दो प्रकार के महात्मा होते हैं, एक होते हैं पेंडाल ब्रांड, उनका बहुत बड़ा पेंडाल होता है और हजारों लोग आते हैं और खाना पीना तबा तबला पेटी चलता है। और हमें हॉल ब्रांड थोड़े से ही आते, ज़्यादा नहीं आएंगे, हमको चाहिए भी नहीं। देखो, तो हम यहाँ आकर के बैठे, सत्संग किए, निकल गए। लेकिन खींचते रहे तो आधा घंटा हो गया, एक घंटा हो गया, दो घंटा हो गया, तीन घंटे हो गए। तो उन्होंने मुझे एक बार कहा था, स्वामी जी एक बार ऋषिकेश की बात है, मैं भागवत की कथा कर रहा था, सुबह में नौ बजे शुरू करी और जो कथा चलती रही चलती रही शाम को सात बजे तक। तो मैं चुप हो गया। बोले ठीक रहा ना? हमने कहा आप बोल तो सके लेकिन सुनने वाला सुन सका क्या? मनुष्य का मन एक सवा घंटे से ज्यादा एकाग्र नहीं हो सकता। बोलने वाले को ये समझना चाहिए सुनने वाले की क्या औकात है। एक जगह अभी रिसेंटली ये बात है, छोटे बच्चों का कोई कार्यक्रम था, छोटे छोटे बच्चे बढ़िया मेकअप करके आए थे, कोई झांसी की रानी बना था और कोई शिवाजी महाराज बना था, कोई विवेकानंद, ऐसे छोटे छोटे बच्चे बैठे हुए थे, इनोसेंट बच्चे। उनके सामने एक बड़े महामंडलेश्वर महाराज आके बैठे और बाकी के लोग बड़े नमस्कार चमत्कार। बच्चों को क्या समझ में आता है उसमें, वो तो बेचारे अपना प्राइज लेने के लिए आए थे। और इनका शुरू हो गया। देखो, विद्यार्थी के जीवन में चार बातों का होना आवश्यक है। एक श्लोक बीच में ठोक दिया, उनको पता ही नहीं क्या बोले जा रहे हैं, और बच्चे अंग्रेजी वाले, उनके सामने हिंदी में हो रहा है। उसके पश्चात ये होना चाहिए, वो होना चाहिए, बच्चे परेशान नहीं है, बंद क्यों नहीं करता, बंद क्यों नहीं करता। उसके पश्चात फिर हमको बोला स्वामी जी आप बोलिए, तो हमारा धूम धड़ाका शुरू हो गया। चलो आप लोगों ने क्रिकेट खेला है क्या? सबके सब जैसे जिंदा हो गए, यस खेला है। अरे बच्चों को देखकर तो बात करो ना। इसी प्रकार से सुनने वाले की क्षमता ज्यादा से ज्यादा एक सवा घंटा होती है, उससे ज्यादा नहीं। तान खींच करके हम अपना समय बर्बाद करते, उनको बोर करते। देखो महाराज, इसीलिए यह जो गृहस्थी हमने कर ली, अब वानप्रस्थ। अब वानप्रस्थ में हमको दुनिया से वन में प्रस्थान करने की तैयारी के समय को वानप्रस्थ कहते हैं। वन जंगल, प्रस्थान जंगल में प्रस्थान करना माने संन्यास आश्रम में प्रवेश करना है, उसके लिए कहते हैं वानप्रस्थाश्रम। अब वानप्रस्थाश्रम में अब जितना करना था कर लिया, अब अपने लिए भी जियो। और अपने लिए जियो माने क्या? इसी जीवन में हमारा जीवन परिपूर्ण हो जाए, अगले जन्म का चक्कर ना रखे।
देखो, एतद् बुद्ध्वा बुद्धिमान स्यात् कृतकृत्यश्च भारत। इस तत्व को जान करके हम अपने आप को परिपूर्ण कृतकृत्य स्वीकार करें। इसके लिए भगवत गीता का सत्संग होता है। तो कर्म किस लिए? अंतःकरण को शुद्ध करने के लिए। और जो काम आपको अंतःकरण को शुद्ध करना ये सिद्धांत होगा तो उसके लिए एक टेक्निक बताते हैं, बहुत सिंपल टेक्निक है। हम जगत में जो भी करते हैं उसकी किसी को कोई आवश्यकता नहीं है, आवश्यकता हमारी है। जिन बच्चों को माँ-बाप नहीं होते, क्या वो बच्चे बड़े नहीं होते? होते, लेकिन माँ-बापों को कितना अभिमान होता है, हमने बच्चों को ये किया, ये किया, इतना बड़ा किया, लेकिन बच्चे देखो हमारी बात मानते नहीं। दुखी रहो ना फिर। देखो, जो भी हम करते हैं आवश्यकता हमारी है। जैसे हम यहाँ आए सत्संग के लिए, हमने गिरीश को कहा भाई खाने के लिए नहीं आएँगे, सत्संग होगा तो आएँगे, नहीं तो नहीं आएँगे। तो सत्संग करना आपसे ज्यादा हमारी आवश्यकता है। और जब हम स्वयं हमारी आवश्यकता है इसको लेकर के सत्संग करेंगे तो क्या होगा? पहले हम में नम्रता होना आवश्यक है, आपके प्रति आदर बुद्धि होना आवश्यक है, तभी जाकर के ज्ञान का आदान प्रदान होता है। यदि हमारे दिमाग में ये कीड़ा घुस जाए, पता नहीं अज्ञानी बैठे हुए समझ में आता है कि नहीं, यदि ऐसा हमारे मन में भाव आया तो हमारा तो सत्यानाश हो गया। देखो महाराज, जो भी करते हैं अपनी आवश्यकता है। हम सुबह उठ करके भगवान को नैवेद्य देते हैं, क्या भगवान भूखे हैं क्या? आवश्यकता अपनी है। भगवान का नाम लेते हैं, भगवान की आवश्यकता नहीं, अपनी आवश्यकता है। खाना खाते हैं, खाने की आवश्यकता नहीं, अपनी आवश्यकता है। सोते हैं, बिस्तर की आवश्यकता नहीं, अपनी आवश्यकता है। इसको समझ लो तो आप कर्म के प्रभाव से धीरे धीरे मुक्त हो जाए। और कर्म का कौन सा प्रभाव है जिससे मुक्त होना है? एक ही प्रभाव है, हमको जो लगता है कि मेरे सिवा तो दुनिया चल ही नहीं सकती। कितने बुढ़ाओ लोगों का ये प्रश्न होता है, स्वामी जी आजकल मुझे हमेशा यही लग रहा है कि मेरे मरने के बाद क्या होगा, मेरे बच्चे, मेरी पत्नी, बच्चे तो नालायक है और पत्नी तो बेवकूफ़ है और इतना बिजनेस है, अब क्या होगा? तो हम हंस दिए। बोले क्यों हंस रहे? हमने कहा मुझे इसका उत्तर मालूम है इसलिए हंसा। तो क्या उत्तर हमको भी बताइए। हमने वो वेट कर रहे हैं आपकी, जाओ।
हमको ही लगता है हमारे सिवा दुनिया नहीं चलेगी। राम आके चले गए, कृष्ण आके चले गए, क्या फर्क पड़ा? अपना महामंत्र क्या फर्क पड़ता है? लेकिन अहंकार विमूढ़ात्मा करता हम इति मन्यते। हमें ऐसी मूर्खता आ जाती है कि हमारे ही कारण मानो दुनिया चल रही है। हम अपने माँ बाप को जानते हैं। कोई कोई हम में ऐसे है कि जो अपने दादा दादी नाना नानी को जानते हैं। कोई ऐसे है कि जो परदादा परदादी इत्यादि को जानते हैं। चौथा मैक्सिमम चौथा जनरेशन तक के हम नाम जानते हैं। उसके पहले कौन था, एक के भी मन में एक बार भी ये प्रश्न नहीं आया, क्योंकि अनावश्यक है, कोई आवश्यकता नहीं। <clears throat> यही कहानी आपके और हमारी होने वाली है। <clears throat> लेकिन ऐसे लगता है कि बिना हमारे दुनिया चलती ही नहीं, और इसीलिए दुखी होते हैं। इसीलिए महाराज भगवत गीता हमको दुख से निवृत्त करती है। यदि समझदारी से पढ़ो और समझो और अपने जीवन में उतारो। आखिरी बात आपने सुन लिया, जाकर के किसी को बताना मत। जब खाना आपने खा लिया और डाइजेशन नहीं हुआ तो उल्टी होती है ना। एक ने इडली सांभर खाया, दूसरे ने में दूसरे ने रसगुल्ला रबड़ी खाई, कुछ कुछ हो गया और दोनों ने उल्टी करी। हम ये कहेंगे क्या, यार ये तो इडली सांभर की उल्टी है, हाँ ये तो रसगुल्ले की उल्टी है। ऐसा होता है क्या? उल्टी उल्टी है ना। इसी प्रकार से उल्टी किसको कहते हैं? जो डाइजेस्ट नहीं हुआ वही बाहर आया। इसी प्रकार से ये जो हमने सुना है, ये यदि डाइजेस्ट हो गया होगा तो बाहर नहीं आएगा। नहीं तो जा करके आज देखो महाराज जी ने ये बताया था, ऐसा करो वैसा करो, और अपना वही तमाकू वही चूना रगड़ते जाओ खाते जाओ। देखो अपने को बदलने के लिए हम सत्संग में आते हैं। दुनिया को बदलना नहीं, दुनिया से प्रेम करना है। ओम पूर्णमदः पूर्णमिदं पूर्णात् पूर्णमुदच्यते पूर्णस्य पूर्णमादाय पूर्णमेवावशिष्यते। ओम शांति शांति शांति। हरि ओम श्री गुरुभ्यो नमः। हरि ओम।